ब्रेक के बाद आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे विशेष कार्यक्रम प्रॉपर्टी बाजार में। लगातार हम चर्चा कर रहे हैं यूपी अपार्टमेंट एक्ट को लेकर। इस एक्ट को समझना इसलिए जरूरी हो जाता है क्योंकि ये कहा जा रहा है कि निवेशकों के लिए ये एक्ट फायदेमंद साबित हो सकता है। ग्रेटर नोएडा और नोएडा में अब इस एक्ट को लागू कर दिया गया है। आने वाले दिनों में इसे लेकर कितनी ज्यादा तब्दीलियां देखने को मिलेगी ये भी देखना दिलचस्प होगा। हमारे साथ एक बड़ा पैनल मौजूद है, हम लगातार चर्चा कर रहे हैं हर विषय को लेकर। आपके पास आना चाहूंगे हिमांशु जी, एक सवाल है, यूपी अपार्टमेंट की अगर बात की जाए तो ग्रेटर नोएडा और नोएडा में ही पेंच फंस रहा था, हालांकि अब वो पेंच शांत हो रहा है। बार बार ये कहा जा रहा है कि बिल्डर और निवेशकों के बीच में एक रजिस्टर एग्रीमेंट होगा। ये क्या है? प्लान ए के तहत प्राधिकरण को बिल्डर्स जो है वो तमाम चीजों को प्रोवाइड करवाएंगे, देंगे, ये सारी चीजें हैं क्या? आखिर ये प्रक्रिया क्या है? प्लान ए क्या है?
बिल्डर को जितनी भी प्रक्रिया है, लेआउट प्लान से लेके इनकम्बेरेंस से लेके सारे के सारी प्रोसेस जो भी है वो सारी की सारी कंज्यूमर को बतानी पड़ेगी।
हम्म। हम्म, हम्म। जी।
ही हैज़ टू पूरी तरह से उसको क्लियर करना पड़ेगा कि जी ये अपार्टमेंट है, इसमें इतना एरिया है, ये प्रपोजल मैंने आगे फॉरवर्ड किया था अथॉरिटीज़ को और इस बेस पे ये आपका बनेगा।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
अब आप देखिए कि इस समय जब जो आज के दिन क्वेश्चन अराइज हुआ है, सुपरटेक ने जिस तरह से कंस्ट्रक्शन करा और जिस तरह से कंस्ट्रक्शन टूटा और उसके बाद ये नीड अराइज हुई आज के दिन।
हम्म।
आप ये देखिए, कोई भी एक्ट जब अमली जामा पहनता है उससे पहले सारे कानूनविद और सभी लोग, मैं नहीं कहता बिल्डर्स और बिल्डर्स के अलावा कंज्यूमर, सभी लोग इस चीज़ को बैठ के सुनिश्चित करते हैं कि किसी भी प्रावधान में, किसी भी नियमन में इतनी चीज़ें इस तरह की होनी चाहिए जिससे कि वो एक बैलेंस एक्ट बन के कम सामने आए।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
और ये बहुत सीमा तक एक बैलेंस एक्ट है और इसमें कंज्यूमर के लिए भी और मैं ये समझता हूँ बिल्डर्स के लिए भी ये सुनिश्चित करना आ, कर दिया गया है कि आपको ये चीजें करनी पड़ेंगी, आप ये चीजें नहीं करते हैं तो आपके खिलाफ में ये कार्रवाई होगी।
हम्म। जी। जी जी। चलिए तपन जी, आपके पास आना चाहूंगी। अगर एक्ट की बात की जाए, सभी इस एक्ट को अब समझने और जानने लगे हैं, लेकिन अभी भी कुछ दुविधा है, कुछ चीज़ों को नहीं समझ पा रही है जनता और खासतौर से जो खरीदार है वो नहीं समझ पा रहे कि इस एक्ट का वो फ़ायदा कैसे उठा सकते हैं। बिल्डर्स को कहीं कहीं परेशानी हो रही है, तो दोनों के बीच में जो परेशानी है वो किस तरह से दूर हो सकती है, चाहे बिल्डर्स की बात की जाए या फिर खरीदार की बात की जाए।
देखिए, अथॉरिटी जो है नोएडा और ग्रेटर नोएडा अथॉरिटी या यमुना एक्सप्रेसवे अथॉरिटी, ये लोग न निवेशक को समझाते हैं न बिल्डर को समझाते हैं कि क्या कमियां हैं और कैसे चीज़ों को दुरुस्त रखें।
जी। हम्म।
दरअसल में एक नोएडा और ग्रेटर नोएडा के लिए जो जिसके कारण जो विलंब हुआ लागू करने में, उसको समझाना बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
यहाँ इंडस्ट्रियल एक्ट लागू था। इंडस्ट्रियल एक्ट के तहत ये सारी बसावट हो रही थी, उसमें फैक्ट्री और फैक्ट्री के मजदूरों और एम्प्लाई के लिए फ्लैट बनाना है, मकान बनाना है, ये था।
हम्म।
इसके तहत केवल लीज एग्रीमेंट हो सकता था।
जी।
अब लीज लीज एग्रीमेंट के तहत जो शर्तें थी उसी पर बिल्डर फोकस देते थे।
हम्म।
और यूपी अपार्टमेंट एक्ट एक विस्तार वाला कानून आया जिसमें ट्रांसपेरेंसी बढ़ा दी गई। ये लागू तो करना था मायावती के शासन में ही, आज से तीन चार साल पहले ये आ गया था, लेकिन पता नहीं क्या कारण था कि प्राधिकरण ने इसको लागू करने में देरी दिखाई। उसने प्राधिकरण के एक नियम का फायदा उठाया। प्राधिकरण का एक नियम बना हुआ है कि कोई भी कानून या नियम प्राधिकरण की मर्जी से लागू होगा। इसका फायदा उठा के इन्होंने इसे चार साल तक टाल दिया। लेकिन जब इलाहाबाद हाईकोर्ट ने फटकार लगाई, सुप्रीम कोर्ट ये सुपरटेक के मामले में फैसला फैसला दिया, अब मामला तो सुप्रीम कोर्ट में भी पहुंचा। एक अलग से मामला चल रहा था जिसमें फरवरी में ही निर्देश दे दिया कि भैया इसको लागू करो, इसके सिवा तब भी साढ़े तीन महीना लगा दिया। अब इसको लागू करके समझाना, मीडिया के जरिए बातें पहुंचाना या बिल्डरों को बुला के सारी चीज़ों को बात करना, मुझे कहीं भी संजीदगी नहीं दिख रही है। मुझे ऐसा लगता है कि बिल्डर भी उलझेंगे, फंसेंगे और निवेशक भी फंसेंगे।
और खरीदार भी।
इसमें आगे चलकर कानूनी विवाद इतना बढ़ेगा कि लोग अदालतों की शरण में जाएंगे और
चलिए, आपका कहना है कि कनेक्टिविटी बनाने की कोशिश नहीं की जा रही है। अगर ये एक्ट लागू हो रहा है तो कहीं ना कहीं आपस में एक दूसरे को मिलना चाहिए, लोगों को जुड़ना चाहिए।
इसमें गंभीरता दिखाने की जरूरत है।
अगर हम इसे लेकर गंभीर नहीं होंगे तो इसका फायदा किसी को भी नहीं मिल सकता है। आपके पास आना चाहूंगी वर्मा साहब, सरकार का हस्तक्षेप भी इस एक्ट में बहुत जरूरी है और तमाम चीजें होती हैं, लागू हो जाती हैं, लेकिन इम्प्लीमेंट करने में काफी ज्यादा देर हो जाता है।
जी।
उसके लिए क्या करना चाहिए? और सरकार अगर इसमें हस्तक्षेप करती है, प्राधिकरण इसमें हस्तक्षेप करता है, तो चीजें और बेहतर हो सकती हैं, किस तरह से?
देखिए, मैं ये कहना चाहूँगा कि आ, सरकार कोई भी चीज़ें, कोई लॉ बनाई है, नोटिफाई किया है,
हम्म। जी।
उसको प्राधिकरण को जो रीजनल लेवल पे है, क्षेत्रीय लेवल पर जो प्राधिकरण बना हुआ है, उस प्राधिकरण में जो भी ऑफिसर्स हैं, जो भी पदाधिकारी हैं, पहले उस एक्ट को, उस लॉ को पढ़ने की जरूरत है और उसके बाद उनको बिल्डरों को भी समझाने की जरूरत है, भाई आप नक्शा पास कराने आए हैं तो इस नक्शा में अपने जो लॉ बना हुआ है, जो नियम बना हुआ है, उस नियम के हिसाब से वो नक्शा बना हुआ है या नहीं बना हुआ है, क्योंकि आपको पास करना है।
हम्म। जी। हम्म।
तो ये प्राधिकरण के प्राधिकारी को सबसे पहले ये सुनिश्चित करना होगा कि जब हम पास करने जा रहे हैं, जो हम नक्शा जनता के लिए जो फ्लैट बनने जा रहा है उसके लिए हम पास करने जा रहे हैं, वो उस नियम को फॉलो करता है या नहीं करता है, उसका पालन करता है या नहीं करता है, उस एक्ट को लागू हो रहा है वहां नहीं हो रहा है।
हम्म। हम्म।
और बीच में हमारी सबसे बड़ी कमी होती है, हमें निवेशकों को भी, बिल्डरों को भी
हम्म।
एक अच्छी प्रशिक्षण भी देने की जरूरत है, ट्रेनिंग भी देने की जरूरत है, उनको बताने की भी जरूरत है, ज्ञान बांटने की जरूरत है कि भाई ये एक्ट लागू हो गया है, आप ये चीजें देखिए, इसमें
हम्म।
ऐसे नियमों का पालन
जी जी जी।
इसमें ऐसे नहीं पालन होगा, आपको ऐसे पालन करना होगा। तो जब तक
वर्मा जी की बात से मैं सहमत हूँ। अब जैसे इसमें एक नियम में साफ एक शर्त एक बता दिया गया, जुर्माना पर जुर्माना है, बहुत सारे जुर्माने हैं। एक जुर्माना बहुत क्लियर कट है कि यदि बिल्डर नियमों का पालन नहीं करते हैं तो कंस्ट्रक्शन के दौरान उनकी पानी और बिजली की सप्लाई काट दी जाएगी।
कर दी जाएगी, बहुत गंभीर समस्या है।
बड़ा गंभीर है ये। लेकिन ये बिल्डरों को मैंने जब बात की तो पता चला कि नब्बे फीसदी बिल्डरों को ये पता ही नहीं है कि एक्ट के तहत इतना पावर मिल गया अथॉरिटी को कि बिजली और पानी की सप्लाई, बिजली पानी की सप्लाई बंद बंद कर दिया जाए तो कंस्ट्रक्शन रुक जाएगा।
रुक जाएगा। हम्म।
तो ये सब बताने की जरूरत है। इसीलिए मैं अशोक वर्मा जी जो बात कह रहे हैं, जी।
मैं जरा सा मैं
लेकिन तपन जी लेकिन तपन जी जो अच्छे बिल्डर्स हैं, मैं भी तीन दिन पहले एक बिल्डर के पास बैठा हुआ था तो वो अपने सारे प्लान्स, सारे स्ट्रक्चर्स को इस तरीके से कर रहे थे कि हम पहले ही अपने सारे इन्वेस्टर्स को बताएँगे और किसी भी तरीके से ना तो प्राधिकरण को
जी। जी।
हम्म।
या हमारे इन्वेस्टर्स को कोई भी प्रोजेक्ट में परेशानी ना आएगी।
यानी गफलत में नहीं रखेंगे।
नहीं।
चलिए
जैसा मैं अभी
तपन जी एक
चलिए हाँ।
मैं
जी जी।
बात और है इसमें, कोअर्सिव एक्शन बिना अगर ये एक्ट बन जाता तो मेरे ख्याल से ये एक्ट उसकी तरह का होता है जिसमें कोई आप एनफोर्सिबिलिटी नहीं कर सकते थे, आप किसी को ये नहीं कह सकते थे कि लागू किस तरह से करवाएँ।
हम्म।
तो
जी।
जी जी।
अगर पावर्स दी गई हैं अथॉरिटीज़ को तो इसलिए दी गई हैं कि भाई कंज्यूमर डिससेटिस्फाइड ना रहे कहीं ना कहीं।
हम्म हम्म।
अगर उस अगर बिल्डर गलत काम करता है, कोई गलत चीज़ करता है या कंज्यूमर को कोई चीज़ पहुंचाता नहीं है वहाँ तक अकॉर्डिंग टू द एक्ट, तो कम से कम अथॉरिटीज़ के पास कोई पावर, कोई रीजंस तो हों जिसके आधार पर वो बिल्डर के खिलाफ भी एक्शन ले सके।
जी।
अदरवाइज तो सभी जगह देखा गया है कि अचानक से अभी जेपी ग्रीन में अभी लोग अभी लोग हम लोगों ने देखा था कि कुछ स्टे ग्रांट कर दिए गए थे इलाहाबाद हाई कोर्ट द्वारा।
हम्म हम्म।
इससे पहले सुपरटेक के मैटर में भी इसी तरह से हाई कोर्ट ने इंटरवीन किया मैटर में। तो अल्टीमेटली जो सफरर है वो तो कंज्यूमर है, आप उसकी सफरिंग्स को नहीं वो कर पाते।
हम्म।
अगर आप पावर्स दे रहे हैं अथॉरिटी को, it means you want to curb these problems.
hmm.
आप ये खत्म, ये सुनिश्चित करना चाहते हैं कि आपको ये सब चीजें इंप्लीमेंट करनी ही पड़ेंगी।
जी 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 जी। चलिए गोयल साहब, आपसे मेरा एक सवाल है। अगर इस एक्ट की बात की जाए, लगातार हम इस एक्ट के हर पहलू को समझने की कोशिश कर रहे हैं, एक पहलू और भी, अगर खरीदारों की बात की जाए, कुछ जगहों पर खरीदार परेशान हैं, उन्हें अब ये पता चल रहा है कि यूपी अपार्टमेंट एक्ट लागू हो गया, इसका वो फ़ायदा ले सकते हैं। कहाँ कहाँ पर वो इसका फ़ायदा ले सकते हैं, किस किस तरह से अपनी दलीलों को प्रेजेंट कर सकते हैं वो?
देखिए प्रियंका, इसमें जो भी कन्फ्यूजन्स थे इलाहाबाद हाई कोर्ट ने मेरे ख्याल से सारे पॉइंट्स पे एलेबोरेट अपने डिसीजंस दिए हैं।
हम्म। हम्म हम्म।
इसमें सबसे पहले बिल्डर को बताना होगा कि कितना एरिया वो देंगे, कितना ओपन एरिया होगा, कितना इंडिपेंडेंट एरिया होगा उसमें।
हम्म।
इस तरीके की अलॉटमेंट करने से पहले ही बिल्डर्स सारी इंफॉर्मेशन अपने कंज्यूमर को देंगे।
जी।
दूसरा, उनको एक अलॉटमेंट करने के बाद में आरडब्ल्यूएच बनानी होंगी और सारे ओपन एरियाज की अथॉरिटी आरडब्ल्यूएच को देनी होगी और वो आरडब्ल्यूए फोर्सफुली बनेगी।
जी।
अगर मान लीजिए कोई बिल्डर नहीं बनाना चाहेगा तब भी ये माना जाएगा कि आरडब्ल्यू बन गई है और सारे अपार्टमेंट ओनर्स उसके मेंबर होंगे, बिल्डर भी उसमें उसका मेंबर बनेगा।
हम्म। हम्म।
इससे क्या होगा कि आगे की मेंटेनेंस और इस तरीके के एडिशनल कंस्ट्रक्शन के लिए बिना अपार्टमेंट ओनर्स के बिल्डर कुछ नहीं कर पाएंगे।
चलिए, दोनों की कनेक्टिविटी बहुत ज़रूरी है, तभी चीज़ें क्लियर होती हुई नजर आएंगी। तपन जी, आपसे मेरा एक सवाल है, निवेशकों की अगर बात की जाए तो निवेशकों के लिए रेजिडेंस वेलफेयर एसोसिएशन भी बनने वाला है, ये आखिर क्या है और इसका फायदा किस तरह से उठा सकते हैं निवेशक?
ये आरडब्ल्यू वाली बात भी मीडिया के जरिए पहुंचाने की जरूरत है। अब तक आरडब्ल्यू पोजीशन देने के बाद चार साल पाँच साल लगा देते थे बिल्डर हैंडओवर करने में, पता नहीं मेंटेनेंस का क्या लालच होता था या क्या कुछ उसमें फ्लोर और बढ़ाने की बात थी।
हम्म, हम्म। जी।
इस वजह से पाँच साल छः साल तक लड़ाई। गाजियाबाद में मैं कई बिल्ड रियल्टी कंपनी के खिलाफ देख रहा हूं कि लोग संघर्ष कर रहे हैं कि भाई आरडब्ल्यूए को हैंडओवर कर दो, लेकिन इस अपार्टमेंट एक्ट में साफ साफ जैसा गोयल जी समझा रहे थे कि आप नहीं भी बनाते हैं, यानी बिल्डर नहीं भी बनाते हैं तो उस तारीख से मान लिया जाएगा कि आरडब्ल्यूए बन गया और आरडब्ल्यूए अस्तित्व में आ गया। वही सारा बिजली का रखरखाव, सुरक्षा का रखरखाव और जो ओपन एरिया है सब कुछ का वो मालिकाना हक उसका होगा और बाजाबता निर्वाचन होगा चुनाव के जरिए।
हम्म।
तो आरडब्ल्यू आने से लोकतांत्रिक पद्धति की जो देरी होती थी वो होगा। उसमें एक और बात है कि बिल्डर जो पोजीशन देने में जो देरी करते थे तो कहीं कहीं समझौते होते हैं कि पांच फीसदी कुछ होते हैं कि कुछ रुपए का होता है कि इतना हम किराया आपको भरपाई करेंगे, तो तब भी लागू नहीं होता था।
वो नहीं होगा। हम्म।
इसमें साफ साफ कहा गया है कि आपने यदि पोजीशन का डेट लिख दिया है कि अगस्त में देना है या पाँच मार्च 2014 को देना है या पाँच मार्च दो हज़ार पाँच मई 2014 को देना है और नहीं दे पाए तो उसके बाद से भारी जुर्माना रियल्टी कंपनियों को देना होगा।
जी। हम्म।
तो ये कि राहत की सांस ग्राहक ले सकता है कि अब उसको पोजीशन में देरी होगी तो उसको जुर्माना मिलेगा।
जी। हम्म, हम्म।
और इसमें है कि आप जो रेट जो तय कर दिया वो उस रेट में बदलाव नहीं हो सकता है।
हम्म, हम्म।
तो एक रेट का जो डर था, जो पुराने जो रेट पर जो पहले ग्राहक आ गए हैं उसको आप रिवाइज नहीं कर सकते हैं, वो भी एक्ट में क्लियर कर दिया गया है।
जी।
तो कुल मिला के चौतरफा मुझे लगता है कि ग्राहकों को फायदा दिख रहा है।
चलिए, आप हिमांशु जी, आपके पास आना चाहूंगी। अगर बात की जाए तो ये भी इस एक्ट में निकलकर सामने आ रहा है कि फ्लैट में देरी होने पर बिल्डर के खिलाफ प्राधिकरण कार्रवाई भी कर सकता है। आखिर किस तरह की कार्रवाई कर सकता है? सिर्फ बिजली पानी ही कटौती करेगा या फिर कोई और कार्रवाई भी हो सकती है बिल्डर्स के खिलाफ?
देखिए, सबसे बड़ी चीज़ तो ये है कि इसमें इतना बड़ा प्रावधान रखा गया है कि बिकॉज आज के दिन सबसे बड़ी प्रॉब्लम सभी कंज्यूमर्स के पास ये आ रही थी कि उनका पोजीशन कब मिलेगा उनको असर्टेन नहीं था।
हम्म।
आज ये कंफर्मेशन हो जाएगी कि एटलीस्ट उसका पोजीशन टाइम बाउंड मैनर में मिलेगा उसको। हम लोग लॉ में हमेशा पढ़ते हैं time is the essence of every contract, परंतु हम यहाँ कहीं मिसिंग पाते थे बिकॉज जब भी बिल्डर्स की बात आती थी बिल्डर्स कहते थे कि इंफ्रास्ट्रक्चर को इंडस्ट्री बनाना चाहिए, परंतु वो खुद भूल जाते थे कि वो जो राइट जो कंज्यूमर को देना चाहिए वो राइट वो कंज्यूमर को नहीं कन्फर कर पा रहे थे। तो कहीं ना कहीं वो चीज़ जो कनेक्टिविटी की बात जो मेरे आ, मित्र कह रहे थे बार बार, वो कनेक्टिविटी कहीं ना कहीं मिसिंग थी। इसमें बिजली पानी के अलावा भी बहुत सारे प्रोविजंस हैं जिसके अलावा जिससे कि ये एनफोर्स किया जा सकता है अथॉरिटी द्वारा कि भाई आप इन कानून और नियमों को ये सुनिश्चित करो कि आप ये मानेंगे ही मानेंगे, अदरवाइज आपके खिलाफ एक्शन होगा।
किस तरह का एक्शन हो सकता है? जेल भेजा जा सकता है?
जेल भेजा जा सकता है, उसमें प्रोविजन है, और इसमें पानी बिजली काटी जा सकती है, उन पर फाइन इम्पोज किया जा सकता है,
आ, हम्म हम्म
हाँ, आर्थिक जुर्माना है।
आर्थिक जुर्माना जिसे कहते हैं, फाइन इम्पोज किया जा सकता है,
हम्म
हम्म।
और फाइन की कोई लिमिट नहीं है।
जी जी।
अच्छा, ये जो है ना नो, नोडल अफसर तय करेगा। ये जो जैसे गाजियाबाद विकास प्राधिकरण या नोएडा विकास प्राधिकरण है, वहां का जो सीईओ होगा वो नोडल अफसर, और वही बिल्डरों और निवेशकों की बात सुनेगा और अंतिम फैसला वही देगा।
देखिए प्रियंका जी, मैं एक बात यहाँ पे जरूर ऐड करना चाहूँगा कि आ, हम जितना भी जैसा भी प्रोविजन ऑफ लॉ बना लें, पर जब तक कि उसका एनफोर्समेंट तब तक पॉसिबल नहीं है जब तक कि हम ये सुनिश्चित ना करने कि इसके ना करने से उसमें क्या क्या पनिशमेंट दिए जा सकते हैं।
वर्मा जी आपके पास आना चाहूंगी। हाँ जी जी। हम्म हम्म जी जी जी। चलिए वर्मा जी आपसे मेरा सवाल है, अगर बात की जाए पोजीशन को लेकर, बार बार पोजीशन को लेकर कोई ना कोई तकलीफ आती है, परेशानी आती है, बिल्डर्स टाइम पर पोजीशन नहीं दे पाते हैं। अब इस एक्ट के आने से ये माना जाए कि पोजीशन टाइम पर मिलेगा निवेशकों को।
डेफिनेटली ये, ये सुनिश्चित हो गया है अपने जो बायर्स हैं, जो खरीद रियल में फ्लैट को यूज करने वाले हैं, ग्राहक को ये बहुत बड़ा फायदा होगा इस एक्ट से, इस पर कहीं दो मत नहीं है।
हम्म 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 हम्म
कोई भी एक्ट है उसमें तो फायदा मिलना ही है। और ये जहां तक रही कि ये, ये समय पे पोजीशन नहीं देते हैं, देखिए उसके बहुत सारे रीजंस भी हो सकते हैं, लेकिन ठीक है, फिर भी एक टाइम बॉन्ड है।
हम्म
यदि टाइम बॉन्ड पे समय पे मान लिया दो साल का प्रोजेक्ट है, दो साल में पोजीशन नहीं मिला जो रियल खरीदार हैं, तो उसके लिए उनको कंपनसेशन भी बिल्डर को देना पड़ेगा और देना चाहिए।
हम्म हम्म
इसलिए देना चाहिए कि जब यदि आपको पेमेंट नहीं करता है टाइम पे खरीदार, तो आप इंटरेस्ट लेते हैं कि साहब आपने ये पेमेंट का इंटरेस्ट दे दिए, तो आप टाइम पे यदि नहीं दे रहे हैं तो टाइम को भी पेनल्टी देना चाहिए, बिल्डर को भी पेनल्टी देने का देना है, क्योंकि तो भाई सब वर्षा है, आप भी कुछ ले रहे हैं इंटरेस्ट तो आप भी देना होगा। मैं थोड़ा सा इससे हटके एक बात करूंगा जो अभी तपन जी ने और वकील साहब ने कहा, पानी और बिजली की बात।
जी।
देखिए, नोएडा एंड ग्रेटर नोएडा में वाटर ट्रिब्यूनल ने एक अलग एक बॉडी है वाटर ट्रिब्यूनल, उसने क्लियरली कह दिया है कि कंस्ट्रक्शन में आप ग्राउंड वाटर का यूज नहीं कर सकते हैं।
जी।
यदि आप कहीं पे भी बोरिंग कर लिए without permission of वाटर ट्रिब्यूनल आपको उसके लिए बहुत बड़ा सजा है, आपको इमीडिएटली जेल भेज दिया जाएगा। जो उनके ऑनर हैं, हाँ ये फैसला है वाटर ट्रिब्यूनल बोर्ड का।
ग्रीन ट्रिब्यूनल बोर्ड का फैसला है।
तो ये आज उनको उनके उनके लिए क्या है कि भाई जो भी टाउनशिप का एसटीपी है, सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट, उससे रिसाइकल होकर जो पानी मिल रहा है उस पानी से आपको कंस्ट्रक्शन करना है आफ्टर टर्शियरी ट्रीटमेंट।
जी।
तो ये तो बिजली की पानी की बात जहां है, उसमें बहुत सारे लॉ हैं, बहुत सारे नियम हैं, उसके हिसाब से चलता है।
चलिए, आपने कहा बहुत सारे लॉ हैं और नियम के अनुसार अगर चीज़ें चलती हैं तो बेहतर हो सकता है। गोयल साहब, आपके पास आना चाहूँगी। नियम बहुत सारे हैं, लॉ बहुत सारे हैं, कानून बहुत सारे हैं, सारी चीज़ें होने के बावजूद भी लागू होने में इतनी ज़्यादा देरी हो जाती है या फिर समझने में हेर फेर हो जाता है कि हम इसका लाभ नहीं उठा पा उठा पाते हैं। किस तरह से लाभ उठा सकते हैं, कैसे इसे समझ सकते हैं? और ये भी कहा जा रहा है कि बिल्डर्स अगर एक बार रेट फिक्स कर देते हैं तो बाद में प्रोजेक्ट में कोई भी बढ़ोतरी नहीं कर सकते हैं।
प्रियंका जी, मैं ये कहना चाहूँगा, ये एक कूलिंग पीरियड है, इसमें हमें शॉर्ट टर्म में थोड़ी परेशानियां जो एग्जिस्टिंग बिल्डर्स हैं उनको आ सकती हैं।
हम्म। हम्म।
कुछ एक इशू उठाया जा रहा है कि सपोज कोई बड़ा प्रोजेक्ट है, पचास एकड़ का एक प्रोजेक्ट है, उसमें बिल्डर को फेज मैनर में प्रोजेक्ट को डिलीवरी देनी होती है, उसकी अप्रूवल भी उसको लेनी होती है।
हम्म।
तो थोड़ा सा नियमों में इस तरीके का हमें एडजस्टमेंट जरूर करना पड़ेगा। अगर हमारा एक फेज़ तैयार हो गया है और उसका फेज़ का डिलीवरी बिल्डर दे चुका है तो कम से कम उस फ्लैट ओनर्स की परमिशन की ज़रूरत अगले फेज़ के लिए ना रहे। इस तरीके की फ्लो को दूर करना अभी मेरे ख्याल से बहुत ज़रूरी रहेगा, अदरवाइज बड़े प्रोजेक्ट्स डिलीवर हो ही नहीं पाएंगे।
हम्म। हम्म। चलिए तपन जी, एक सवाल आपसे करना चाहूंगी। अगर कानूनी प्रक्रिया की बात की जाए, कभी-कभी निवेशक खरीदार इसका लाभ उठाना चाहते हैं, वो कानूनी प्रक्रिया में भी पड़ जाते हैं, लेकिन कानूनी जो प्रक्रिया होती है वो इतनी ज्यादा लंबी खिंच जाती है, या फिर वो खुद इस चीज से पीछा छुड़ाने की कोशिश करते हैं, या फिर कहीं ना कहीं वो प्रोजेक्ट को लगता है कि जैसे चल रहा है वैसे चलने दो, हमें पोजीशन मिलेगा, हम इसका लाभ लेंगे, इस तरह से चुप्पी साध लेते हैं। आखिर इसके लिए क्या करना चाहिए?
देखिए, ग्राहक तो चाहता ही है कि अच्छी चीज़ मिले और और बिल्डर और जो रियल्टी कंपनियां हैं उन पर विश्वास करती है।
हम्म। हम्म।
उसको लगता है कि प्राधिकरण की छत्र छाया में अवैध ज़मीन तो है नहीं, वो तो लीगल जो अलॉटेड ज़मीन जो बिडिंग में नीलामी में ली गई है उस पर जो फ्लैट बन रहा है उसमें जाके बुक करता है। एक बड़ी चौंकाने वाली खबर मैं आपको बता रहा हूँ कि ओखला अभ्यारण्य है, चिड़ियों ये पक्षी अभ्यारण्य, ये यमुना नदी के आसपास है। अब आप देखिए कि पाँच छः साल से फ्लैट बन रहे हैं, सेक्टर पचहत्तर, छिहत्तर, एक सौ दस एक्सप्रेस वे। अब नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल को याद आ रहा है कि ये फ्लैट दस किलोमीटर के दायरे में नहीं बनना चाहिए।
नहीं बनना चाहिए।
अरबों रुपए लग गए, कितने सीमेंट और सरिया लग गया, लोगों का पैसा, लोगों ने सोना बेचा, बैंक से उधार लिया, उसके बाद नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल बोर्ड कहता है कि आपने बनाया क्यों, रोको, अभी हम फैसला करेंगे कि 10 किलोमीटर का दायरा होगा कि आधा किलोमीटर का दायरा होगा। ये तुरंत क्यों नहीं फैसला करते हैं? परमिशन जिस समय दे रहे हैं नोएडा अथॉरिटी एक क्लियर कर दे बिल्डर को कि पहले भैया आप नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल से ग्रीन सिग्नल ले लो, उसके बाद तुम काम करो। अब जब बन गया तो 12 मंजिल बनने के बाद, 16 मंजिल बनने के बाद इस ट्रिब्यूनल को याद आता है कि पक्षियों का अभ्यारण्य जो है बर्बाद हो जाएगा, नष्ट हो जाएगा, अरबों खरबों रुपया लोगों का बर्बाद हो रहा है, उस पर ध्यान नहीं जा रहा है।
यहाँ गलती किसकी है?
तो अदालती प्रक्रिया नहीं, मैं तो कहूंगा कि इसमें सुप्रीम कोर्ट को रूलिंग स्पष्ट करनी पड़ेगी कि आप पहले ही ये नियम लागू कर दीजिए कि ये क्लियरेंस प्राधिकरण पहले कर ले कि ये इसका लिमिटेशन क्या है। अभी तो इसी पर विवाद छिड़ा हुआ है कि वो आधे किलोमीटर के रेंज में बनना चाहिए या 10 किलोमीटर के रेंज में। इसका, इसके फैसले में यदि 5 साल की देरी होगी, आपने बिल्डर को काम रोक दिया है कि आप काम नहीं कर सकते हैं, पैसा सारे इंजीनियर जस के ताम काम रुक गया, मजदूरों ने काम रोक दिया, तो इससे विकास नहीं होकर हम और पीछे की ओर जाएंगे। ये जो दुविधा और संशय है ना, इसको दूर करने की जरूरत है। सिंगल विंडो सिस्टम चाइना का अपनाना होगा। गुजरात जैसा हम बार बार तारीफ करते हैं कि सिंगल विंडो सिस्टम, पूरा क्लियरेंस, एडमिनिस्ट्रेटिव क्लियरेंस, जुडिशियल।
चलिए, बार बार प्रॉपर्टी बाजार में बार बार तपन जी ये सवाल उठाया कि अगर सिंगल विंडो सिस्टम आता है तो कई जगहों पर लोगों को फायदा हो सकता है। हालांकि ये कहा जा रहा है कि यूपी अपार्टमेंट एक्ट से निवेशकों को फायदा होगा। बिल्डर्स की बात की जाए तो निवेशक और बिल्डर्स के बीच में कनेक्टिविटी बनेगी, लेकिन सिंगल विंडो सिस्टम का किस तरह से फायदा उठा सकते हैं बिल्डर्स, इससे निवेशकों को किस तरह से फायदा हो सकता है? यूपी अपार्टमेंट एक्ट और सिंगल विंडो सिस्टम अगर दोनों को जोड़ कर देखें तो हम क्या पाते हैं, इन सवालों का जवाब लेंगे, लेकिन फिलहाल यहाँ रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, चल लौटते हैं।